स्वागत है आपका मुकाबला में, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। Rahul Gandhi लंदन से Delhi लौट आए हैं। उन्होंने कैंब्रिज में जो बोला उस पर चार दिन से संसद नहीं चल पा रही। टीम मोदी Rahul Gandhi पर माफी मांगने का दबाव बना रही है। संसद ठप पड़ी है। आज Rahul Gandhi Parliament पहुंचे, लेकिन उसके एक मिनट बाद ही कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित करनी पड़ी। Rahul Gandhi ने स्पीकर से मिलकर Parliament में अपनी सफाई देने की गुजारिश की है। वो आरोप लगा रहे हैं कि सरकार मुख्य मुद्दे से भटकाने के लिए, सवालों को लटकाने के लिए उनके भाषण को तूल दे रही है। क्या Rahul Gandhi को संसद में बोलने का मौका मिलेगा? क्या Rahul Gandhi माफी मांगेंगे, या फिर Rahul Gandhi मोदी विरोध के उस नैरेटिव को एक्टिव करने में हैं जो कामयाब होंगे तो उनकी सियासी जमीन तैयार हो सकती है और लगातार उसे कामयाब बनाने की वो कोशिश कर रहे हैं। Rahul Gandhi की one word simple agenda Adani और सरकार की कीवर्ड लोकतंत्र का अपमान है। आगे क्या होगा, रास्ता निकलेगा या भटक जाएगा, इसी पर हम आज बहस करेंगे। लेकिन सबसे पहले मुकाबला में आपको यह रिपोर्ट दिखाते हैं।
संसद सत्र के चार दिन और चारों दिन हंगामे की भेंट चढ़ गए। आज चौथे दिन राहुल की एंट्री हुई। विदेश से आए राहुल ने सदन में एंट्री की और इसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मोदी सरकार पर फिर हमला बोला।
सरकार के शायद चार मंत्रियों ने, चार मंत्रियों ने, चार मंत्रियों ने मेरे ऊपर आरोप लगाया है, हाउस में आरोप लगाया है, तो मेरा हक है कि मुझे Parliament हाउस में अपनी बात रखनी देनी चाहिए। क्लैरिटी नहीं है, मगर मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलने देंगे। मैं होपफुल हूं कि कल मुझे बोलने दें। आज एक मिनट के अंदर, मेरे आने के बाद एक मिनट के अंदर उन्होंने हाउस को एडजर्न कर दिया। होपफुल हूं कि शायद कल मुझे बोलने दें, क्योंकि मैं अपनी बात रखना चाहता हूं, मगर पक्का नहीं मालूम।
Rahul Gandhi ने आज हमले का नया तरीका निकाला। सदन में ना बोलने देने का आरोप लगाने वाले Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में करीब आठ मिनट तक बात की। उन्होंने कहा कि सरकार डरी हुई है।
ये पूरा मामला डिस्ट्रैक्ट करने का मामला है। सरकार और प्रधानमंत्री जो अदानी जी का मुद्दा है उससे डरे हुए हैं और इसीलिए उन्होंने ये पूरा तमाशा प्रिपेयर किया है। और मुझे लगता है कि वो मुझे Parliament हाउस में नहीं बोलने देंगे।
क्योंकि जो मेन सवाल है वो अभी भी टेबल पे है। अदानी जी और प्रधानमंत्री का रिश्ता क्या है? जो डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स अदानी जी को दिए जा रहे हैं वो क्यों दिए जा रहे हैं?
राहुल के विदेश में दिए गए बयानों पर चार दिन से घमासान मचा हुआ है। लोकतंत्र को खतरे में बताने वाले राहुल आज अपने बयानों का बचाव कर रहे थे। ना संसद चल पा रही है, ना कोई कामकाज हो रहा है। आज भी नजारा पिछले तीन दिन जैसा ही था। जैसे ही lok sabha और rajya sabha की कार्यवाही शुरू हुई, हंगामा शुरू हो गया। lok sabha स्पीकर ने कार्यवाही स्थगित करने में एक मिनट का भी समय नहीं लिया। ये पहले से तय ही था कि आज भी संसद में कामकाज होने के आसार कम ही हैं। इसीलिए सरकार और विपक्ष ने अपनी अपनी तैयारी पूरी कर ली थी। PM modi ने संसद भवन में सरकार के सीनियर मंत्रियों के साथ बैठक की। वहीं विपक्षी दलों ने congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के चैम्बर में मीटिंग की। इसके बाद उन्होंने कहा कि पीएम खुद विदेशों में भारत को लेकर विवादित बयान दे चुके हैं।
Rahul Gandhi जी का एक डेमोक्रेटिक स्पीच के बारे में ही बात करना, अरे ये तो खुद मोदी जी जब जब बाहर गए, चाइना गए, इन्होंने देश के खिलाफ बात किया, यहाँ के लोगों का इंसल्ट किया। फिर उसके बाद साउथ कोरिया गए, इन्होंने यहाँ के जनता का इंसल्ट किया। जब यूएई में गए, जहाँ के जनता का इंसल्ट उन्होंने किया। यहाँ तक नहीं, कनाडा में गए, वहाँ भी उन्होंने हमारे देश के लोगों के खिलाफ बोला। और ये कौन सा पाप हम किए हैं कि हम हिंदुस्तान में पैदा हो गए, ऐसी बात बोलने वाले देशभक्त होते हैं।
bjp भी रोज Rahul Gandhi पर अटैक कर रही है। आज सवाल उठाने की बारी केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की थी। पीयूष गोयल ने कहा कि Rahul Gandhi की सोच छोटी है।
जरा भी वो ऐसा जाहिर नहीं कर रहे हैं कि वो माफी मांगना चाहते हैं, वो उल्टे इस प्रकार का रवैया कर रहे हैं जैसे कोई बहुत बड़ा देशभक्ति का काम करके आए। मैं समझता हूं कि माफी मांगने से आदमी बड़ा बनता है, वो अपने छोटे मन और छोटी सोच का परिचय दे रहे हैं। एक प्रकार से भारत की अपमान करके मैं समझता हूं उनके किस प्रकार की सोच है व्यक्तिगत और उनकी पार्टी किस प्रकार से इस देश को देखती है, चलाती है, इसका एक परिचय देकर उन्होंने अपने पूरे भारत देश भर में स्वयं को और स्वयं की पार्टी को भी बहुत ही छोटे स्तर पर लाके खड़ा किया।
Rahul Gandhi बार-बार संसद में बोलने देने की मांग कर रहे हैं। अब संसद कल तक के लिए स्थगित है। राहुल के आज के बयानों ने फिर इस मुद्दे को नई हवा दे दी है। ये तो तय है कि राहुल के माफी मांगने तक bjp चुप नहीं बैठेगी। ऐसे में कल भी संसद में हंगामे के आसार हैं। ये विवाद थमेगा क्या? संसद में चर्चा होगी? पूरे देश की नजर टिकी है।
Rahul Gandhi आज मीडिया के सामने आए, आठ मिनट तक उन्होंने बातचीत की। इसके बाद bjp ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने राहुल पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi देश को गुमराह कर रहे हैं, जरूरत पड़ी तो bjp उनके माफी नामे के लिए कैंपेन भी चलाएगी।
आदत हो गई है, विदेश जाएँगे तो भारत के लोकतंत्र, भारत की जनता 140 करोड़ की भावनाओं, संवेदनशीलता का अपमान करेंगे। आज भारत के लोकतंत्र को किसी ने अपमानित किया है, डिमीन किया है, तो वो है Rahul Gandhi. ये मैं बहुत विनम्रता से कहना चाहता हूं। और इसका जवाब नहीं दिया उन्होंने आज अपने प्रेस में। बाकी भाषण बहुत किया उन्होंने। आज उन्होंने प्रेस में ऐसी कोई बात नहीं की कि उन्हें खेद है जो उनके द्वारा कहा गया। bjp का स्पष्ट आरोप है, Rahul Gandhi को माफी मांगना चाहिए। आप कैसे एमपी हुए वायनाड से? भारत के लोकतंत्र ने जिताया आपको।
इस पर बातचीत करने के लिए मेहमानों का एक बड़ा पैनल हमारे साथ है। शहजाद पूनावाला हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रवक्ता हैं bjp के, स्वागत है आपका। हर्षवर्धन त्रिपाठी हमारे साथ जुड़ गए हैं, सीनियर जर्नलिस्ट, आपका भी स्वागत है। महिमा सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रवक्ता हैं congress पार्टी की, आपका भी स्वागत है। डॉक्टर राजपाल कश्यप हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, स्वागत है आपका। और डॉक्टर नवल किशोर हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रवक्ता आरजेडी का, आपका भी स्वागत है। शहजाद, चूंकि मामला पक्ष और विपक्ष में है, विपक्ष में सारी पार्टियां, पक्ष में सिर्फ आप हैं, तो मैं आपसे ये डिबेट शुरू कर रहा हूं। Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अडानी के मसले से, मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए, अटकाने लटकाने के लिए आप लोगों ने ये सवाल खींचकर निकाला है, इस मामले को तूल दिया जा रहा है, जबकि जो मुद्दा है उस पर सदन चलने नहीं दिया जा रहा है, Rahul Gandhi को बोलने नहीं दिया जा रहा सदन में। शहजाद
देखिए विवेक जी, परस्पर विरोधे तु वयम पंचते शतम परायस्तु विग्रहे प्राप्ते वयम पंचाधिक शतम। मतलब कि पांडव और कौरव अगर एक दूसरे के खिलाफ लड़ते तो पांच बनाम सौ है, परंतु जब विदेशी ताकत के खिलाफ लड़ते तो 105 है। Rahul Gandhi ने पहली बार नहीं, बार बार उन्होंने विदेशी धरती पर जाकर केवल अपमान नहीं करना Parliament का, बल्कि हमारी संप्रभुता पर हमला करते हुए विदेशी ताकतों का हस्तक्षेप की मांग करना। उन्होंने यूरोप और यूएस के इंटरवेंशन की बात की। मेरे पास निकोलस बर्न्स को उन्होंने जो इंटरव्यू दिया था उसका भी मैं कॉपी लाया हूं और उसके अलावा मैं उसका वीडियो भी लाया हूं, वो भी प्ले करूंगा जब समय देंगे आप मुझे। और पाकिस्तान जाकर मणिशंकर अय्यर ने किस प्रकार से पाकिस्तानी हस्तक्षेप की मांग की थी, ये तो सभी जानते हैं। खैर, तो मैं कहता हूं कि क्या आज आप Parliament जैसी संस्था का एक तो आप उसको मानने से इनकार करते हैं, उसमें आस्था प्रकट करने से इनकार करते हैं, और फिर वहीं आपको बोलना है तो पहले आप माफी मांगे।
जी।
ये ईगो क्यों बड़ा है इंस्टीट्यूशन से? ये परिवार का ईगो, पब्लिक इंस्टीट्यूशन से बड़ा नहीं हो सकता। और मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, दरअसल ये भटकाना चाहते हैं। एफएटीएफ रिपोर्ट में जो आर्ट ऑफ करप्शन का खुलासा हुआ है कि किस प्रकार से एक परिवार ने पद्मा लो और पेंटिंग दो और पेंटिंग के बदले पैसे दो, इस प्रकार का उन्होंने जो मॉडल ऑफ करप्शन तैयार किया था, उससे चर्चा ना हो, उस पर खुलासा ना हो, इसलिए ये पूरा का पूरा ऑर्केस्ट्रेट किया जा रहा है। और सैम पिट्रोडा ने कल एक इंटरव्यू दिया, सैम पिट्रोडा का इंटरव्यू वो भी मेरे पास वीडियो है, कोई भी ऐसी बात नहीं कहूंगा। उसने कहा है कि देश के खिलाफ धरती पर जाकर, विदेशी धरती पर जाकर बोलना कोई गलत बात नहीं है। मैं इनसे केवल एक ही चीज पूछना चाहता हूं, क्या विदेशी ताकतों का हस्तक्षेप जब भारत अपने आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, जब ब्रिटेन की भूमि पर जो उनको नेतृत्व देने वाला व्यक्ति एक भारतीय मूल का व्यक्ति है, क्या हम ऐसी बातों को टॉलरेट कर सकते हैं?
जी ठीक है, हम्म जी
कोई भी राष्ट्रभक्त नहीं करता, इसलिए एनसीबी इनके साथ नहीं है, टीएमसी भी इनके साथ नहीं है, बीआरएस भी इनके साथ इस वक्तव्य पे नहीं है।
ठीक है, यानी कि अडानी के मामले से इस मामले का कोई लेना देना नहीं।
अदानी के मामले पे इस पे मैं एक लाइन ही बोल दूंगा, सुप्रीम कोर्ट पैनल पर इनको भरोसा नहीं है। जब फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का और जया ठाकुर नाम की congress की नेत्री गई थी पिटीशन में, तो तब तो चीख रहे थे कि देखिए बहुत अच्छा ऑर्डर आ चुका है, तो सुप्रीम कोर्ट पर भरोसा नहीं है और अडानी पर इतना ही प्रूफ है तो राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में अडानी के प्रोजेक्ट्स कैंसिल करना शुरू कर दिया इन्होंने।
जी ठीक है, ठीक है। महिमा जी,
एक आध प्रोजेक्ट कैंसिल किया होगा, बताइए।
महिमा जी, क्या राहुल जी का अहंकार देश से बड़ा हो गया है? ये bjp सवाल पूछ रही है।
विवेक जी नमस्कार, सभी को नमस्कार। जो पार्टी कल रात तक डिबेट्स पर ये सवाल पूछ रही थी कि Rahul Gandhi कहाँ हैं, वो संसद में क्यों नहीं आते, आज उनके सवाल बदल गए हैं। आज वो अ, अडानी के मुद्दे पे तो मौन है ही जब से वो सवाल उठाए गए हैं बजट सत्र के अंदर, लेकिन आज वो जो है उनको जगह नहीं मिल रही है अपना मुंह छुपाने के लिए, क्योंकि कल तक उनको, आज सुबह तक उम्मीद नहीं थी कि Rahul Gandhi आ जाएंगे संसद के अंदर, अ, क्योंकि ये नाउमीदी वाले लोग हैं, ये आज सत्ता में बैठ के भी विपक्ष, विपक्ष में बैठे हैं ऐसा समझते हैं, क्योंकि जब सत्ता में थे तब भी संसद इनकी वजह से नहीं चलती थी। यूपीए टू में तैंतालीस प्रतिशत प्रोडक्टिविटी थी संसद की भाजपा की वजह से, और आज जब भाजपा सत्ता पक्ष में है तब भी संसद की rajya sabha की अड़तालीस प्रतिशत और lok sabha की अड़सठ प्रतिशत है, वो भी भाजपा की वजह से, क्योंकि ये संसद को चलने नहीं दे रहे हैं। आज की तारीख में कौन संसद के सत्र को स्थगित कर रहा है, कौन संसद की कार्रवाई नहीं चलने दे रहा है सत्ता पक्ष में बैठ के, जबकि उनका कर्तव्य है, कर्तव्य परायणता से मुंह मोड़ रहे हैं। और अब दूसरी बात ये इन्होंने बात की अभी भाजपा के प्रवक्ता ने ईगो की, और इन्होंने बात की एफएटीएफ की। जो पार्टी सत्ता में ही आई हो आ, आ, काले धन को वापस लाने के आ, आ, दावे से कि हम काला धन वापस ले आएंगे, राम जेठमलानी जी का वो वीडियो याद आता है जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह देश के साथ धोखाधड़ी और ये कि बहुत
जी जी।
इसलिए ये बात देश को बता देना चाहती
देखो, काले धन पे भी कोई इनको सुनना नहीं चाहता,
जी, ए, ए, एक, एक
था।
congress को कोई काले धन पे सुनना नहीं चाहता।
शाहजाद, शाहजाद एक सेकंड, शाहजाद बोलने दीजिए।
बोलिए।
बात बोलने दीजिए मुझे, मेरी बात पूरी करने दीजिए, मैंने हस्तक्षेप
जी
नहीं, आपने सवाल
नहीं किया था। और अब
ठीक है
का जवाब नहीं दिया।
हस्तक्षेप ना करें, अनुशासन का,
जी, ठीक है, हाँ महिमा जी, हाँ
Rahul गांधी ने विदेशी ताकत का हस्तक्षेप मांगा था, सही गलत?
अनुशासन का ये विवेक के प्रवक्ता ऐसे एक
ठीक है, एक सेकंड, उनको पूरा कर लीजिए ना। आप, आपने अनइंटरप्टेड बोला, उनको भी अनइंटरप्टेड बोलने का हक है, उनको पूरा कर दिया।
जी
दूसरे दूसरी चर्चाओं में बताते हैं कि कैसे सिविलाइज्ड डिबेट होती है, क्या इनकी सिविलाइज्ड की परिभाषा है डिबेट टू डिबेट।
महिमा जी आप पूरा कीजिए आप। नहीं नहीं, आप पूरा कीजिए, आ, आप पूरा कीजिए महिमा जी, आप पूरा कीजिए। हाँ
आप कीजिए कीजिए कीजिए।
मैं अपनी बात को बिल्कुल आ, मैं विराम देती हूँ फटाफट से। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो सरकार है ये उत्तरदायित्व से भाग रही है। विवेक जी, जो सवाल उठाए गए थे 45 मिनट के वक्तव्य में Rahul Gandhi जी के, न सिर्फ उसके कुछ हिस्से एक्सपंज कर दिए गए थे, बल्कि आज जब सरकार को जवाब देना है, कल तक ये था कि वो माफी क्यों नहीं मांग रहे, संसद में क्यों नहीं आ रहे, आज वो संसद में आना चाहते हैं।
जी
आज सुबह वो स्पीकर महोदय से मिले जाकर के, lok sabha के स्पीकर ने तो उनकी बात को नजरअंदाज कर ही दिया, उनको मौका नहीं दिया, जबकि वो सुबह सवेरे ही मिलने चले गए थे।
जी। जी।
और rajya sabha के स्पीकर महोदय को यदि आप देखें, जो हमारे उपराष्ट्रपति भी हैं माननीय, तो उनको विचलित होते देखा आज हमने,
ठीक है जी जी, मैं एक
दस सेकंड चाहता हूँ,
कैसे
सेकंड में आ रहा हूँ। हाँ
केवल दस सेकंड,
हड़बड़ा गए और एक संसद
मैं ठीक है, बिल्कुल आऊंगा मैं। हाँ जी महिमा जी, लेकिन आपने उस सवाल का जवाब नहीं दिया। आज Rahul Gandhi ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस बात का भी जिक्र नहीं किया जिसका जो सवाल bjp पूछ रही है। पूछ रही है क्या जो इंटरवेंशन की बात आपने की और जो कहा कि देश में लोकतंत्र खत्म हो चुका है, क्या उस बयान पर congress पार्टी और Rahul Gandhi अभी भी कायम है या उस पर सफाई पेश करेंगे संसद के अंदर? महिमा जी जल्दी से आंसर दीजिएगा, बाकी गेस्टों के पास जाऊंगा मैं।
मुझे लगता है विवेक, विवेक जी, मुझे लगता है उत्तरदायित्व आज सरकार का है कि 12 लाख करोड़ इस देश की जनता का कहां गया।
दस सेकंड,
Rahul Gandhi जी ने कैंब्रिज में बुलाए जाने पर, आमंत्रण मिलने पर जो कहा जाकर, वो पब्लिक कॉन्शियंस का विषय है, वो ऐसा विषय है जो पब्लिक की नजर में है। ये ग्लोबल विलेज है आज दुनिया एक। लेकिन भाजपा जो कर रही है, भाजपा ने अडानी के साथ क्या संबंध बना रखा है, नरेंद्र मोदी जी ने क्या संबंध बना रखा है, शेल कंपनीज में किसका पैसा है, इसका उत्तरदायित्व आज सत्ता में बैठकर जनता
जी ठीक है, आप, आप इसको करप्शन बनाम, करप्शन बनाम आप कह रहे हैं कि इस पे ध्यान भटकाने की कोशिश की जा रही है।
दस सेकंड चाहूंगा, सिर्फ दस सेकंड, दस सेकंड।
शहजाद आप कुछ कहना, आप बोलिए क्या कहना चाह रहे हैं? हाँ
देखिए, मैं क्योंकि IndiaTV के मंच को बहुत महत्वपूर्ण मानता हूं, मैं आपको एक स्टेटमेंट राहुल जी का ही सुना रहा हूं, निकोलस बर्न्स वाला। प्लीज थोड़ा सा मौका दीजिए हमारी पार्टी को ये बात रखने के लिए।
अडानी के साथ संबंध क्या है ये पूछ लीजिए।
प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं विवेक जी,
हाँ ठीक है
From the, the US establishment about what is happening in India? If you're saying partnership of democracies, I mean, what's your view on, on what's going on here?
सुनिए।
<laughs> I mean, so, so I, I fundamentally believe that America is a profound idea. The idea of freedom, the way it's encapsulated in your, in your constitution, is a very powerful idea. But you You got to defend that idea.
ji ठीक है जी, जल्दी से उसको ट्रांसलेट करके दर्शकों को बता दीजिए कि वो इंग्लिश में क्या कह रहे थे तुरंत से।
अब Rahul Gandhi ने, देखिए मैंने इसलिए सुनाया क्योंकि हाँ मैं मैं दस सेकेंड ही लूंगा।
हाँ
देखिए, बार बार कहा जा रहा है Rahul Gandhi ने ऐसी कोई बात नहीं कही। मेरा क्रेडिबिलिटी यह है कि मैं कभी झूठ नहीं बोलता नेशनल टीवी पे। मैंने प्रूफ के साथ दिखाया कि निकोलस बर्न्स के साथ उन्होंने कहा कि यूएस एस्टैब्लिशमेंट हमारे देश में जो हो रहा है उस पर क्या कर रहा है, क्यों आप इंटरवीन नहीं कर रहे, आपका डेमोक्रेसी का आइडिया बड़ा प्रोफाउंड है, आपको इंटरवीन करना चाहिए।
ठीक है, महिमा जी से एक छोटा जवाब लेते हैं, फिर बाकी मेहमानों के पास जाऊंगा।
और ये पहली बार नहीं है, बार बार।
ठीक है शारदा जी, दस सेकंड मांगा था आपने, मैंने दस सेकंड आपको दिया।
जी
महिमा जी आपको भी दस second as a fair debate.
दस नहीं, नहीं आपने, मैं यहाँ वीडियोस चलाने शुरू करूंगी नरेंद्र मोदी जी के, तो आपके और मेरे पूर्वज
Mahima ji हाँ
चलाइए।
शर्मिंदा हो जाएंगे। आपके और मेरे पूर्वज विवेक जी मोदी जी के हिसाब से शर्मिंदा थे भारतीय होने पर।
नहीं नहीं ठीक है, उनको काउंटर करने दीजिए। हाँ
उन्होंने ये कहा सियोल में जाकर, उन्होंने ये कहा चीन में जाकर, और यहाँ पर बैठकर भाजपा के प्रवक्ता
इंटरवेंशन की मांग की क्या? इंटरवेंशन की मांग मोदी जी ने की क्या?
हस्तक्षेप ना करें, हस्तक्षेप ना करें,
यही तो कह रहे, हस्तक्षेप ना करे, हस्तक्षेप ना करे, विदेशी हस्तक्षेप ना करे, यही तो हम कह रहे हैं।
हस्तक्षेप ना करें, रखा करें, बौखलाया ना करें, बौखलाया ना करें, अपनी बौखलाहट बाहर छोड़कर आए।
मैं बौखलाहट में नहीं हूं।
आ, आ, तो विवेक जी ऐसा है कि, कि आ, इनको ये समझना चाहिए कि यहाँ पर जो वीडियो दिखा रहे हैं उत्तरदायित्व उनका है, और किसी पुख्ता अनुवादक को बुलाएं जो ये बताएं इनको कि America is a profound democracy या ओब्लिवियस का मतलब इंटरवेंशन, हस्तक्षेप नहीं होता।
जी जी ठीक है,
भारत नहीं है,
हस्तक्षेप वो होता है
सो कॉल्ड
अमेरिका है।
जो ये करते हैं।
डिफेंडर्स बोला था उन्होंने
अमेरिका प्रोफाउंड डेमोक्रेसी, हम कोई डेमोक्रेसी नहीं।
जी, प्रोफाउंड बोला, डिफेंडर्स भी बोला था। ठीक है, इस पर ना जाए, ये बहुत पुरानी, इस पर कई बार चर्चा हो चुकी है। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मैं उस पर रहना चाहता हूं। मैं जा रहा हूं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ राजपाल कश्यप जी जुड़े हुए हैं। राजपाल जी, Rahul Gandhi को अपने वक्तव्य पर क्या दोबारा से दृष्टि डालनी चाहिए या फिर आप Rahul Gandhi और congress पार्टी के समर्थन में जो कुछ उन्होंने विदेश में जाकर कहा? राजपाल जी।
देखिए विवेक जी, सबसे पहले तो संसद का जो महत्वपूर्ण समय है और संसद में bjp सरकार दूसरे टर्म का भी अंतिम दौर चल रहा है, जिसमें bjp पे bjp को सवालों के जवाब देने हैं, क्योंकि जो जनता से वादा किए थे और जो जनता में घूम घूम के कहा था कि किसान की आय दुगनी करेंगे, उन्होंने कहा था दो करोड़ नौकरियां प्रत्येक बरस देंगे, उन्होंने कहा था हर महिला को गैस सिलेंडर फ्री में देंगे, और उन्होंने साथ साथ में आज किसान की हालत क्या है, किसान जिस उत्तर प्रदेश से माननीय प्रधानमंत्री जी जाते हैं उसी उत्तर प्रदेश में किसान की आय भी जो लागत है आलू की मूल्य वो भी नहीं मिल पा रहा है और किसान मजबूर है, सड़कों पे लाइन में लगा है, कोल्ड स्टोरेज नहीं है।
हम्म जी जी। जी, मैं आ रहा हूं जी, ठीक है राजपाल जी जी, मैं जिस दिन bjp के मैनिफेस्टो पे चर्चा करूंगा, राजपाल जी एक सेकंड मेरी बात सुनिए, मैं जिस दिन bjp के मैनिफेस्टो पर चर्चा करूंगा आप अपनी बात रखिएगा।
नहीं बात तो नहीं बात तो सुनिए जी जी
मैं बस आपसे आपकी पार्टी की राय जानना चाह रहा हूं, एज अ प्रवक्ता आप ये बताएं कि Rahul Gandhi के बयान से सहमत है असहमत हैं?
देखिए, देश के प्रधानमंत्री जी ने भी हाँ, कितनी बार देश के बाहर जाके जो देश के बारे में कहा वो भी नहीं कहना चाहिए।
जी। जी।
और देश के बाहर जिस तरीके से ये पर्सनल नहीं होना चाहिए, जो संसद का समय इंपॉर्टेंट समय है, इस पे पर्सनलाइज ना होकर देश की बड़ी-बड़ी समस्याएं हैं जो देश कहते थे बिकने नहीं देंगे, आज वो निजी क्षेत्रों में देश बेच रहे हैं।
जी। जी, मैं एक, एक सेकंड शहजाद आ रहा हूं मैं।
उनके बयानात निकाल लीजिए।
हाँ हाँ।
उनका, उनका इन्होंने देश में उत्तर प्रदेश में चुनाव होने जा रहा था, कहा था देश के प्रधानमंत्री ने कहा था आके कि जान जो उत्तर प्रदेश में जानवर बड़ी समस्या है तो खेतों को चर रहे हैं, उनका, उनका, उनका वीडियो भी bjp के प्रवक्ता दिखा दे। गैस सिलेंडर होली और दीपावली पे देने को कहे थे, वो उसका भी सिलेंडर दिखा दे।
जी।
यहां महिला जिस उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री जी जाते हैं, जिंदा जला दी गई प्रशासन के, आ, आ, प्रशासन के संरक्षण में जिंदा महिला जला दी गई।
जी। ठीक है, आप कह रहे हैं कि सरकार को देश के मुद्दों पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए, ना कि Rahul Gandhi के वक्तव्य पर। मैं इसका जवाब, ठीक है, एक सेकंड राजपाल जी, आप कह रहे हैं, मैं एक सेकंड में, आप कह रहे हैं कि देश के मुद्दों पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए, न कि Rahul Gandhi के वक्तव्य पर।
उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था खत्म।
मैं नवल किशोर जी से एक बाइट लूं, फिर हर्षवर्धन जी आपके पास आ रहा हूं। नवल किशोर जी, आपकी पार्टी सहमत है, आप तो अलायंस में भी आपकी तो दोस्ती है बाकायदा, मैं आपसे आपकी राय जानना चाहता हूं, आपकी पार्टी की राय जानना चाहता
देखिए विवेक जी, सबसे पहले तो अभी कल की जो घटना है, आप लोकतंत्र की हत्या की बात कर रहे हैं या लोकतंत्र में कितना विश्वास भाजपा रखती है, उसका दृश्य तो कल दिख गया।
हूं। जी।
भारतीय संसद में जो सदस्य हैं उनको मार्च नहीं करने दिया जाता है, 144 लगा दिया जाता है, मीडिया पर्सन को क्वेश्चन नहीं पूछने दिया जाता है, विपक्ष के जो भी पार्टी उनके खिलाफ में मुद्दों, जन सरोकार के मुद्दे पे सवाल उठाती है, उस, उसके घर में ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स पहुंचा देते हैं।
हम्म। जी।
ये क्या है? जहां तक कोई किसी विचार की बात है या कोई भाषण का कोई अंश का बात है तो ये कम्युनिकेशन रेवोल्यूशन का युग है।
जी।
आप कहीं से भी जो बात, आज हम जो डिबेट कर रहे हैं, अमेरिका के लोग भी इसको देख सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं। जहां तक जो बात कहा जा रहा है वो सही है कि नहीं, उस पर बात होना चाहिए। लोकतंत्र पर भाजपा का क्या स्थिति है, क्या उसकी सोच है, क्या उसने दिखाया है, वो पिछले आठ साल में इस देश की जनता भुगत रही है। चार मंत्री मिलकर एक एक भाषण को काउंटर करके और चार दिन से भारतीय संसद का समय खराब कर रहे हैं।
जी।
आप उनको इस बात के लिए जवाबदेही लेना चाहिए। उसके बदले में आप उस भाषण, वो भाषण देने वाला अपनी बात का जवाब देने के लिए खुद संसद में आना चाहता है। आज उसको बाई फोर्स जब नहीं बोलने दिया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहना पड़ा कि मैं भारतीय संसद में जो चार मंत्री पिछले चार दिन से पूरे भारतीय संसद को
नहीं नहीं, ठीक है, आ, आप कह रहे हैं कि Rahul Gandhi ने सही कहा विदेश में जाकर ना, जहां तक मैं समझ पा रहा हूं। नवल किशोर डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आप कह रहे हैं Rahul Gandhi ने जो कहा वो सही कहा, ऐसा ही हो रहा है देश में, ठीक बात।
जी हाँ अरे लोकतंत्र को कहां से कहां लेकर चलेगा, आपको नहीं समझ में आता है क्या? एक बार भाजपा के खिलाफ में बोलकर देखिए, आपको पता चल जाएगा।
जी। अरे सर, पहला सवाल मैंने भाजपा से ही पूछा था नवल किशोर जी, ये
भाजपा देश है क्या जो कह रहे हैं कि देश का अपमान हुआ है? देश में जो सरकारें हैं, देश में जो सरकारें नहीं, देश में जो सरकारें हैं, देश में जो सरकार चल रही है वो देश नहीं है ना, एक सरकार है।
जी जी
थोड़ा सा
जी, आप कह रहे हैं देश, मैं इस पर आऊंगा, ये एक इंपॉर्टेंट आप बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि देश की आलोचना नहीं की सरकार की आलोचना की, ये कहना चाह रहे हैं आप।
पक्ष और विपक्ष दोनों मिलकर सरकार होते हैं। यहाँ विपक्ष अगर सवाल करता है तो उसके यहाँ सारी एजेंसियां चली जाती हैं।
मैं आ रहा हूं शहजाद, इस पर मैं आ रहा हूं इस सवाल को लेकर, हर्षवर्धन जी से जवाब ले लो।
बिल, बिल्कुल, और सरकार वो काम कर रही है।
हर्षवर्धन जी, ये कहना कि देश के बारे में नहीं बोला, मौजूदा सरकार की नीति और सरकार के रवैये के बारे में बोला, नवल किशोर जी का यह कहना है। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी।
नहीं, मुझे लगता है कि अब अगर Rahul Gandhi जी ऐसी अंग्रेजी बोलते हैं जो we the people of India, हम भारत के लोगों को नहीं समझ में आती है, तो फिर बात अलग है। लेकिन उनका जो भी अलग-अलग जगहों पे जो उनका लेक्चर कह लीजिए, भाषण कह लीजिए, साक्षात्कार कह लीजिए, उसमें बड़ा स्पष्ट वो कह रहे हैं।
जी,
Rahul Gandhi ये कह रहे हैं कि देखिए, देश में हमारा माइक बंद हो जाता है, लोकतंत्र खत्म है, हमको बोलने नहीं दिया जाता है, संसद के भीतर नहीं बोलने दिया जाता है, देश की सरकार सिर्फ एक उद्योगपति के लिए काम करती है और वो उद्योगपति ऊटपटांग तरीके से सारे काम करता है। अब ये सारी बातें Rahul Gandhi भारत में भी लगातार बोलते रहे, साढ़े तीन हजार किलोमीटर से अधिक की यात्रा में वो बोलते रहे, उनको कोई रोकने वाला नहीं था। उनके साथ भारत सरकार की, राज्यों की ही सुरक्षा व्यवस्था थी, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई। 2800 किलोमीटर चलने के बाद लाल किले पे उन्होंने कहा कि मुझको लगता था कि चारों तरफ घृणा वैमनस्य भाजपा ने फैला दिया है, लेकिन अब मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ है, मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा, सब प्रेम से रह रहे हैं। इसके बावजूद अगर वो इस तरह का छवि निर्माण कर रहे हैं तो सीधे-सीधे है कि जो दुनिया भारत की तरफ देख रही है, एक इकोनॉमिक सुपर पावर के तौर पर, एक लीडरशिप के तौर पर, दुनिया के जो कॉन्फ्लिक्ट है उनको खत्म करने के तौर पर, उसको Rahul Gandhi बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। वो चाहते हैं कि किसी तरह से भारत की ये छवि कमजोर हो, और अगर वो लोकतंत्र नहीं है तो किस देश में वो भारत जोड़ो यात्रा पर निकले थे?
नहीं, भारत की छवि, हर्षवर्धन जी, भारत की छवि, हर्षवर्धन जी, भारत की छवि कमजोर क्यों करना चाहेंगे Rahul Gandhi?
अगर लोकतंत्र नहीं तो किस देश की संसद में उन्होंने सारे भाषण दिए थे? नहीं, बहुत साफ है इसमें, इसमें कोई भ्रम नहीं है। और अच्छा है कि राहुल जी ने तय कर लिया है कि इसी मुद्दे पर वो चुनाव लड़ेंगे। वो ये चाहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि खराब हो, देश के उद्योगपतियों की छवि खराब हो, देश में निवेश नहीं आए और भारत की छवि खराब हो, जिससे वो 2024 के चुनाव में कहें कि देखिए ये स्थिति है, भारत में तो कोई निवेश नहीं आ रहा है, रोजगार नहीं हो रहा है, कंपनियां नहीं आ रही हैं, और देखिए दुनिया के नेता तवज्जो नहीं दे रहे। जबकि इटली की प्राइम मिनिस्टर अभी कह के गई कि सिर्फ रशिया यूक्रेन युद्ध के लिए नहीं, उन्होंने कहा कि मोदी मोस्ट बिलव्ड लीडर हैं, सबसे ज्यादा लव्ड लीडर हैं।
तो सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले नेता के तौर पर अगर प्रधानमंत्री मोदी को दूसरे राष्ट्राध्यक्ष कह रहे हैं, तो Rahul Gandhi ये जो बातचीत कर रहे हैं वो कोशिश यही है कि छवि खराब हो, हम उसी पर चुनाव लड़ेंगे।
जी। ठीक है, शहजाद कुछ कहना चाह रहे हैं? जी ठीक है, मैं महिमा जी से इसका जवाब लूंगा। महिमा जी, मैं, मैं ए, एक सेकंड, मैं एक सेकंड शहजाद, एक सेकंड, एक, एक सेकंड, आप मुझे एक सेकंड दीजिए ना, मैं बता रहा हूं।
मुझे एक बार वन वर्सेस थ्री है, वन वर्सेस।
महिमा जी, मैं इसका जवाब लूंगा आपसे। वायनाड से सांसद चुने जाते हैं, चार बार सांसद रह चुके हैं Rahul Gandhi. अभी हिमाचल में congress पार्टी की जीत हुई, हिमाचल में congress की सरकार बनी है, छत्तीसगढ़ में उनकी सरकार चल रही है, राजस्थान में सरकार चल रही है, फिर भी कहते हैं लोकतंत्र खत्म हो रहा है। मुकाबला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। Rahul Gandhi के विदेश में दिए गए बयान पर देश में चार दिन से संसद ठप है, कार्रवाई नहीं चल पा रही है। पक्ष ये सवाल उठा रहा है कि Rahul Gandhi ने विदेश में जाकर देश का अपमान किया, जबकि Rahul Gandhi कह रहे हैं कि लोकतंत्र खतरे में है और लोकतंत्र की रक्षा करनी होगी। विदेश वाले बयान पर भी घमासान मचा हुआ है। इसी पर बातचीत करने के लिए मेहमानों का एक बड़ा पैनल है। शहजाद, आप कुछ कहना चाह रहे थे, फिर मैं महिमा जी के पास जा रहा हूं। शहजाद।
देखिए, देश का अपमान, कुछ लोग कहेंगे कि देखिए मोदी जी ने ये कहा, राहुल जी ने ये कहा, मैं उसमें नहीं जा।
नहीं नहीं, नवल किशोर जी कह रहे थे कि देश का अपमान नहीं है, सरकार का अपमान है।
विवेक जी कृपया, मुझे पता है, सुन तो लीजिए, मेरी बात तो पूरी सुनिए।
जी हाँ
चलिए, देश या सरकार का अपमान, कोई लोगों की परिभाषा अलग होगी, कोई अब देखिए आपने कर दिया काम, अब
सरकार पर सच्चा
जी, नहीं नहीं करेंगे, आप बोलिए।
वो इंटरवीन करेंगे, मेरी बात नहीं आने देंगे।
नवल जी नहीं करेंगे। डॉक्टर साहब बड़े समझदार आदमी, आप बोलिए।
मैं, मैं डिबेटिंग पंद्रह साल से कर रहा हूँ, थोड़ा मेरी बात को समझ लीजिए।
हम्म
बिल्कुल नहीं करेंगे, आपको जवाब देंगे हम।
आपने खामखा
ठीक है नवल जी, अभी सुन लेते हैं जवाब। आपने पूछा था ना, सवाल तो पूछ लिया मैंने, अब जवाब सुनने का टाइम आ गया। शहजाद जी जवाब दीजिए।
एक सेकेंड, अब देखिए दूसरे लोग भी शुरू हो गए, अब मुझे बोलने दीजिए ताकि पोजीशन समझ में आए, ताकि मैनिपुलेट ना हो पोजीशन।
हाँ।
सरकार या देश का तथाकथित अपमान किसने किया किसने नहीं किया, उस बात को हटा देते एक मिनट के लिए। मैं स्पेसिफिकली Rahul Gandhi के विदेशी हस्तक्षेप वाले बयान पर हूं, जिससे कि हमारी संप्रभुता पर खतरा पड़ता है। मैंने आपको निकोलस बर्न्स वाला उनका ऑडियो सुनाया, मैं आपको एक और प्रमाण दिखा रहा हूं, इधर उधर की बात नहीं कि मोदी जी ने ये कहा, राहुल जी ने ये कहा। ये है जॉर्ज सोरोस का बयान जिसको congress ने खंडन किया, प्रवीण चक्रवर्ती ने उस बयान को एंडोर्स किया है। उन्होंने ट्वीट किया और कहा कि मोदी जी भाग सकते हैं, परंतु क्या वो फॉरेन इन्वेस्टर जॉर्ज सोरोस से भाग सकते हैं? मैं इनसे स्पेसिफिक पूछ रहा हूं कि फॉरेन इंटरवेंशन के साथ है ये या नहीं है, पहली बात।
हम्म
दूसरी बात, मैं इनसे पूछ रहा हूं, डेमोक्रेसी का ज्ञान, ये इमरजेंसी का डीएनए जिसमें वो देंगे हमें, क्या बिहार में आज डेमोक्रेसी है या नहीं है?
हम्म
मैं पहले तो राजद से पूछना चाहता हूं। दूसरी बात, जिसने इमरजेंसी लगाई, जिसने किशोर कुमार के गाने बंद करवा दिए, जिसने मूवीज बंद करवा दिए, जिसने सुप्रीम कोर्ट में क्या क्या नहीं किया, ए एन रे को लगा दिया और एच आर खन्ना को हटा दिया, बहारुल इस्लाम जैसे व्यक्ति को जज बना
अरे तो नेहा सिंह
जी
दिया, वो हमें इंस्टीट्यूशंस की ज्ञान का ज्ञान दे रहे हैं।
राठौर पे तो एफआईआर कर दिए।
और तीसरी बात, मैं सिर्फ इतना पूछना चाह रहा हूं कि बाकी सारी बातें जो अभी यूपी वाले हमारे समाजवादी पार्टी के भैया ने गिनवाई, मैं उनसे सिर्फ भाई से पूछना चाहता हूं कि अभी तो चुनाव इसी मुद्दे पे हुए ना, तो क्या चुनाव में लोगों ने इन मुद्दों पर वोट नहीं दिया?
जी
और मैं कह रहा हूं कि अगर चुनाव जीतते हैं हिमाचल में तब तो लोकतंत्र ठीक है, चुनाव हार जाते हैं नॉर्थ ईस्ट में लोकतंत्र खतरे में है, सुप्रीम कोर्ट में केस जीत जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में केस राम मंदिर का हार जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट खराब है।
ठीक है जी ठीक है महिमा जी, ये ठीक है शहजाद, हाँ ठीक है, मैं जवाब, ठीक है, मैं जवाब लेता हूं।
ये कंडीशनल कमिटमेंट नहीं हो सकता।
महिमा जी, ये सवाल तो आज हर कोई पूछ रहा है कि चुनाव जीते तो लोकतंत्र ठीक, ईवीएम भी ठीक, हार गए तो लोकतंत्र में भी गड़बड़, ईवीएम में भी गड़बड़।
केस जीते तो न्यायपालिका भी ठीक, केस हार गए, ब्लेम प्रूव नहीं हुआ तो न्यायपालिका में भी गड़बड़, वो भी सरकार के दब, दब, दबाव में। ये भी लोग, आपने कहा कि मीडिया, सोशल मीडिया के जरिए हर बात हर शख्स तक पहुंच रही है, तो लोग भी समझदार है, वो भी समझ रहे हैं कि आरोप में इतना बड़ा फर्क बार बार देखने को क्यों मिलता है। ये सवाल मैंने ब्रेक पर जाने से पहले भी कोट किया था, इसका जवाब मैं आपसे चाहूंगा as a spokesperson Congress party. Mahima ji.
Vivek ji, अ, दो पंक्तियां हैं कि वतन का हाल जब सुनाने लगेंगे, पत्थर भी आंसू बहाने लगेंगे, भीड़ में कहीं खो गई आदमियत, इसे ढूंढने में जमाने लगेंगे। तो अ, लोकतंत्र, आपने पूछा कि Rahul Gandhi चुने जा रहे हैं, हम चुनाव जीत रहे हैं, नहीं जीत रहे हैं। मैं तो समझती हूँ जहां हम नहीं जीत रहे हैं वहां भी हम ये बताते हैं कि हमारा वोट शेयर ऊपर गया, हम तो तब भी अ, जो है या, या हम जहां जीत भी, हम हिमाचल में जीते तो भी हम पर यह आरोप लगा कि आपने कोई जीत का कोई जश्न या हू हल्ला करते हुए नहीं दिखे भाजपा की तरह, और हम हार गए तो भी हम जो है उसे अपना अंत नहीं समझ लेते। लेकिन भाजपा जो वो है वो निरंतर एक चुनाव वाले मोड के अंदर रहती है। अब बातें जो यहाँ लोकतंत्र के बारे में हो रही थी कि ऐसा है तो क्या लोकतंत्र नहीं है, वैसा है तो क्या लोकतंत्र नहीं है, हम ये पूछते हैं कि इस देश के अंदर जब 12 लाख करोड़ लोगों का, लोगों का 12 लाख करोड़ रुपया जो है वो इस तरह बह जाता है, जब डिफेंस का जो सारा ट्रेड है वो एक उद्योगपति के हिस्से में दे दिया जाता है, जब रफाल के कागज मंत्रालय से बड़े ही संदेहास्पद तरीके से गायब हो जाते हैं, जब इस देश के अंदर जजेस को बाहर निकल करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती है, तब इस देश के अंदर लोकतंत्र कौन से स्तर पर है और क्या हो रहा है, इस पर सवाल उठता है। और तब ये याद आता है कि जब हिटलर ने जर्मनी के अंदर तानाशाही की शुरुआत की थी विवेक जी, तो शुरुआत में चुनाव भी हो रहे थे, जीते भी जा रहे थे और सब कुछ हो रहा था। लेकिन बात तभी जब अपने ऊपर अंत में आती है, जब जैसा मार्टिन निमोलर ने भी कहा है कि when it, when they came for me, there was nobody to speak up for me. हम अपने चुनाव जीतने के समय भी और हारने के समय भी, दोनों अ, समयों पर हम पिछले से
तो महिमा जी, आप और आपकी पार्टी और Rahul Gandhi जी ये मानते हैं कि अमेरिका के इंटरवीन करने से, यूरोपीय कंट्रीज के इंटरवीन करने से ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे, राइट?
पहले तो आप मुझे ये बताएं विवेक जी, इंटरवीन शब्द कहाँ इस्तेमाल हुआ है? इंटरवीन शब्द कहाँ इस्तेमाल हुआ है, ये बता दें आप। फिर मैं
उसमें लिखा, उसमें राहुल जी ने साफ तौर पर कहा कि जो सो कॉल्ड लोकतंत्र के डिफेंडर्स हैं वो क्या कर रहे हैं,
क्या कर रहे हो?
इंटरवीन कहा है? उन्होंने कहा है why are Europe and America.
क्या कर रहे हैं, कि क्या मतलब है, उनको इंटरवीन करना चाहिए, उनको सवाल पूछना चाहिए, उनको सैंक्शंस लगाने चाहिए, इसका मतलब क्या है, यही हम
अभी जवाब नहीं सुना।
अगर
जानना चाह रहे हैं। हम, हम किसी पे, हम किसी पर आरोप नहीं लगा रहे, हम ये जानना चाह रहे हैं ये कहने का मकसद क्या था।
अगर मैं आप, अगर मैं आपसे पूछूं, अगर आप कहें महिमा जी आप मेरी बात को नजरअंदाज कर रही हैं, या आप कहें आप हस्तक्षेप क्यों नहीं कर रही, दोनों बातों में अंतर है। उन्होंने पूछा कि क्यों आज ये दिखाई नहीं दे रहा लोगों को, ऑब्लिवियस, क्योंकि एक ग्लोबल विलेज है आज संसार, यहाँ कुछ किसी से छुपा नहीं है। जो भी इंटरनेट पर आ गई है जो भी बात, वो पब्लिक कॉन्शियंस का हिस्सा बन गई है।
एक सामाजिक चेतना का हिस्सा बन गई है। और आप यदि समझते हैं कि वो वहां जाकर कुछ ऐसा बोल रहे हैं जो यहाँ नहीं बोल रहे थे लगातार निरंतर, तो मैं समझती हूँ कि ये एक, एक इग्नोरेंस की बात है।
जी।
और संप्रभुता पर बात हो रही थी, मैंने मैंने जो सवाल अभी उठाया कि एक उद्योगपति को सारे डिफेंस ट्रेड के डील्स क्यों दिए गए, इस बात का यदि जवाब यहाँ भाजपा के प्रवक्ता दे दें, संसद में तो देते नहीं, संसद में तो बात ही नहीं होने देते और विपक्ष की तरह से व्यवहार करने लगते हैं। यहाँ पर ही दे दें तो हम बहुत धन्य होंगे, क्योंकि ये नहीं देंगे, क्योंकि और सारी बातें बताएंगे पर ये नहीं बताएंगे मोदी जी ने आपके और मेरे पूर्वजों का अपमान क्यों किया, ये बोल करके कि पहले आपको शर्म आती थी भारतीय।
ठीक है, मैं शहजाद से इसका जवाब लेता हूं, उसके बाद बाकी मेहमानों के पास जा रहा हूं,
देखिए,
मेरे
उसके बाद मैं राजपाल जी आपके पास आ रहा हूं।
इसीलिए इस डिबेट इस डिबेट के मुझे लगता है कि
शहजाद
हमें गर्व
उन्होंने मेरा नाम
ठीक है, महिमा जी ओके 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 हाँ
इस डिबेट के प्रथम मेरे वक्तव्य में मैंने निकोलस बर्न्स के साथ Rahul Gandhi ने क्या कहा कि फॉर यूएस एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रहा है। अब महिमा जी का जवाब इसमें यह है कि डायरेक्टली इंटरवीन शब्द नहीं बोला, सिर्फ इतना बोला कि आप क्या कर रहे हो, हमारे यहाँ पे तो इस प्रकार से सब कुछ खत्म हो चुका है। और मैं पूछना चाहता हूँ क्या राजस्थान में भी लोकतंत्र खत्म है या ये केवल जब जब हार जाते हैं तब वहां पर लोकतंत्र खत्म है? पर उन्होंने कहा डिफेंस डील्स के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में। चलिए, अडानी के ऊपर इनके पास इतना ही प्रूफ है ना, राजस्थान में सोलह हेक्टेयर का प्रोजेक्ट है, उनका कैंसिल किया। छत्तीसगढ़ में उनका प्रोजेक्ट है, कैंसिल किया। आपके पास तो प्रूफ है वो भ्रष्ट है, आपके पास तो प्रूफ है कि वो मैनिपुलेटर है, तो आपने अभी तक क्या किया इस पे? इस पे कोई जवाब नहीं आएगा। डिफेंस डील्स की बात तो आप ना ही करें, जिसका पूरा का पूरा कल्चर रहा है अगस्ता वेस्टलैंड से लेकर टाटा स्कैम में, हर स्कैम स्कीम में स्कैम ढूंढना और हर स्कीम में स्कैम करना, तो मुझे लगता है डिफेंस के बारे में, डिफेंस डील्स के बारे में आप ना ही बोले। और आखिरी बात इन्होंने कहा कि जजेस बाहर निकल कर आ गए। देखिए, एक बड़ी दिलचस्प बात है महिमा जी, देखिए बड़ी दिलचस्प बात है, उन्होंने कहा चार जजेस आ गए, उन चार जजेस में एक नाम था जज का रंजन गोगोई।
ठीक है महिमा जी, एक सेकंड, एक एक करके, महिमा जी एक एक करके, हाँ। हम्म
जब वही रंजन गोगोई चीफ जस्टिस बनते हैं और जब उनका एक फैसला आता है तो वही रंजन गोगोई जिनको ये ईमानदारी की और प्रोटेस्ट की प्रतिमूर्ति बता रहे थे, वो उनके लिए बिका हुआ हो जाता है।
जी
इसका मतलब ये चयनात्मक commitment to constitution and institutions है।
ठीक है,
और यही हम कह रहे हैं, supreme court supreme court election commission पे फैसला सुना है तो ठीक, सुप्रीम कोर्ट और कोई फैसला सुना है तो गलत।
सेलेक्टिव अप्रोच क्यों है? जी ठीक है, मैं महिमा जी आ रहा हूं, मैं मैं बाकी मेहमानों के पास जा रहा हूं, मैं जी मैं आ रहा हूं, एक सेकंड महिमा जी।
यहाँ पर बोलना आवश्यक है, बोलना बहुत आवश्यक है
जी
बोलिए, आपका तो आवश्यक ही है।
कि उन्होंने बात की रंजन गोगोई जी की, जिनके ऊपर जो पेगासस के बाद जिस तरह की कार्रवाई उनकी हुई और फिर वो rajya sabha सांसद भी बने, पेगासस इस देश के अंदर आया, आज ये सर्वोच्च न्यायालय के फैसले की जो है वो उसका हवाला देते हैं। ये भूल जाते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय ने ये कहा कि केंद्र सरकार ने कोऑपरेट नहीं किया। केंद्र सरकार ने कोऑपरेट क्यों नहीं किया, इसका उत्तर
आपने अपना फोन क्यों नहीं दिया? राहुल जी ने फोन क्यों नहीं दिया? चलिए, राहुल जी के फोन में था ना, वो विदेश में बोल रहे, दे देते फोन अपना। वो सुप्रीम कोर्ट पे
भाजपा
ठीक है,
भरोसा नहीं है आपको, सुप्रीम कोर्ट को फोन दे देते अपना।
चाहिए
क्या है उनके फोन पे ऐसा?
हैं।
हैं। भाजपा किस तरह अपने उत्तरदायित्व से भागती है उसका प्रमाण
ठीक है, एक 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 करके, महिमा जी एक एक करके, मैंने अब मैं अब थोड़ा सा अब थोड़ा सा दूसरी तरफ जा रहा है डिबेट में, नहीं ठीक है, अब दोनों का एक एक वाक्य कहना बहुत जरूरी हो जाता है, बाकी मेहमान वेट कर रहे हैं,
भाई सुप्रीम, एक सेकंड, नहीं इसमें इंटरवीन करना, एक लाइन, एक वाक्य कहना बहुत जरूरी है, एक वाक्य, एक वाक्य, नहीं नहीं, एक वाक्य,
विवेक,
मेरे लिए भी लोकतंत्र बहुत जरूरी है।
एक वाक्य, केवल एक, एक
राजपाल जी ठीक है, राजपाल जी सेलेक्टिव, मैं आ रहा हूं उसके बाद, राजपाल जी एक सेकंड, महिमा जी आ रहा हूं, महिमा जी आ रहा हूं।
अरे विवेक जी,
राजपाल जी, राजपाल जी, शहजाद ये कह रहे हैं, bjp ये कह रही है कि जहां जहां
किया था क्योंकि congress
जी।
bjp की सरकार वहां लोकतंत्र खत्म, जहां बाकी पार्टियों की सरकार वहां लोकतंत्र अभी बहुत अच्छे से चल रहा है और वहां पर सब कुछ फल फूल रहा है।
congress भाजपा congress के पदचिन्हों।
महिमा जी एक एक, महिमा जी प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज एक एक करके, महिमा जी, हाँ राजपाल जी, हाँ
देखिए, bjp भी, bjp देखिए, चाहे bjp हो, चाहे bjp हो और चाहे congress हो, इन दोनों लोगों ने इस लोकतंत्र को कमजोर किया है। और जो सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स, इन संस्थाओं का भी दुरुपयोग किया है। और यही bjp है जो विपक्ष में रहता है, उस पे सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स, और वही व्यक्ति जिस पे सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स के छापे पड़ते हैं, जिसको बताते हैं भ्रष्टाचार बताते हैं, और वही जब bjp में शामिल हो जाता है तो वो पवित्र हो जाता है।
जी,
ऐसे कई राज्यों में भी इन्होंने सरकारें गिराई, फिर उन पे आरोप लगा के फिर उनको मुख्यमंत्री भी बना लिया अपनी पार्टी से। कई सांसद विधायक हैं जिन पे इन्होंने जांचें बैठा ली और वो जब bjp में शामिल हो गए तो वो पवित्र हो गए। ऐसे ही उत्तर प्रदेश में कई एमएलसी वगैरह तोड़ लिए जिन पे आरोप लगाते थे भ्रष्टाचार के, उनकी जांच कराते थे जमीनों की, आज वो bjp के एमएलसी है तो कोई जांच नहीं होगी उनकी।
मतलब आप ये कह रहे हैं bjp और congress दोनों एक ही लाइन पर है।
ये दोहरा चरित्र। और देखिए जी, दोनों एक ही सिक्के के दोनों पहलू हैं, जब जिसको मौका मिला उसने किया।
जी
लेकिन मैं कहना चाहता हूं उत्तर प्रदेश बड़ा राज्य है, इस उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से लोकतंत्र की हत्या की गई, चाहे आप पंचायत के चुनाव में देख लीजिए, चाहे एमएलसी के चुनाव में देख लीजिए, अब वर्तमान में कोऑपरेटिव के चुनाव हो रहे हैं जिसमें नामांकन पत्र तक नहीं दिए जा रहे हैं, लोग धरने पे बैठे हैं।
ठीक है, इसका जवाब, इस, इसका जवाब जी
और जिस तरीके से पंचायत के चुनाव में महिलाएं की साड़ियां खींच ली गई, नहीं नहीं साड़ियां खींच ली गई, एमएलसी के चुनाव में नामांकन नहीं दाखिल करने
ठीक है, ठीक है, आप कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में भी लोकतंत्र नहीं है, ठीक है, राहुल जी कह रहे हैं देश में नहीं है, आप लोग
त्वरित छोटा सा जवाब,
जी, जिला पंचायत
कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में भी नहीं है। मैं इसका जवाब लूंगा
त्वरित जवाब।
अध्यक्षों में
शहजाद, मैं एक सेकंड, मैं नवल किशोर जी काफी देर से वेट किया, नवल किशोर जी कुछ कहना है, नवल किशोर जी
देखिए, शहजाद पूनावाला ने बिहार का भी रेफरेंस दिया। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि सरकार परिवर्तन तो दो जगह हुए, महाराष्ट्र में भी हुए जिसका आर्किटेक्ट भाजपा थी, और भाजपा ने शिवसेना के नेताओं को, विधायकों को गुजरात होते हुए आसाम में आओ भगत किया, उनका मुख्यमंत्री कर रहा था, वहां पे कोई की भी सीबीआई और इनकम टैक्स नहीं गया।
जी,
आप देखिए कि जहां पे बिहार में परिवर्तन होता है और परिवर्तन का कारण नीतीश कुमार जी बताते हैं कि हमें समाप्त करने का कोशिश कर रहे हैं। आधा घंटा के अंदर में पूरा देश में ये भ्रम फैला रहे हैं कि वहाँ पर जंगल राज आ गया, नंबर एक। नंबर दो, अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि सदन के अंदर भाजपा ने क्या किया, एक फेक वीडियो का आर्किटेक्ट भाजपा के और संघ के कार्यकर्ता थे और उस फेक वीडियो के आधार पे पूरा देश में फैलाने का कोशिश किया कि ये तमिलनाडु में जाकर दोस्ती कर रहे हैं और तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों को मारा जा रहा है। तो ये भ्रम फैलाने वाले दंगाई मानसिकता के लोग जो हैं वो पूरे देश में लोकतंत्र को खतरा में रख के अपने सत्ता को जमाना चाहते हैं। इनको देश के प्रति कोई लालसा नहीं है। ये क-, ये जोड़ना चाहते हैं कि भाजपा का
जी आप,
मैं
मतलब देश है, नरेंद्र मोदी का मतलब देश है,
जी जी
थोड़ा सा मुझे स्पेसिफिक
संघ का मतलब देश है, जो कि सरासर झूठ है।
ठीक है। आप नवल जी, रोहतास से आज ही एक खबर आई, एक जज एक जज को पीटा गया।
यह इस देश की एक एक जनता जो है,
छपरा से खबर आई, एएसआई को थप्पड़ और डंडों से पीटा गया। आप कहते हैं जंगल राज नहीं आया। आप जब बिहार की बात करते हैं उसके बाद फिर उसको कहते हैं कि सुशासन चल रहा है यहां पर, उसके बाद जब पूरे देश के एस्पेक्ट में बात करते हैं तो आप वो वो पैमाना पेश नहीं कर पाते।
अरे और अच्छा तो ऐसे ऐसे कितने कितने बुलडोजर चले यूपी में, कितने बुलडोजर चले आपको नहीं मालूम है क्या?
नवल किशोर जी, जी नहीं नहीं मालूम है,
थोड़ा सा मुझे समय मिल जाएगा,
आपको नहीं मालूम कि कितने
पूरा मालूम है।
मैं इस पर स्पेसिफिक
बुलडोजर चले और कैसे
जी
जवाब देना चाहता हूँ,
कैसे लोगों पे बुलडोजर चले। और लोक गायिका जो नेहा सिंह राठौड़ है, एक गीत के कारण उन पर
जी ठीक है जी
सब पे मैं स्पेसिफिक देना चाहता
एफआईआर हुआ।
जी
आपने, आपने नहीं देखा है कितने लोगों को शूट आउट कर दिया गया, फेक एनकाउंटर विपक्षियों को क्या किया गया, ये आपको नहीं मालूम है।
जी
हूँ। विवेक जी ये लंबा हो
पूरे देश में
ठीक है, तो आ जी
जाएगा, मैं छोटा सा और स्पेसिफिक जवाब
विपक्ष जो है उनके निशाने पे है
ठीक है, मैं
देना चाहता
और तीन हजार
हर्षवर्धन जी से
हूँ। अरे भाई
छापों में
एक रिएक्शन ले लूं,
साहब, मैं
95
मैं उसके बाद काफी देर
अकेला काउंटर
परसेंट छापे तो विपक्षियों
से वेट कर रहा हूं।
फैक्ट पे
के पास पड़ते हैं।
हर्षवर्धन जी, मैं उसके बाद आ रहा हूं ना, मैं आप आपके पास एक जवाब ले लेने दीजिए, मेरे पास समय सीमित है।
करने दीजिए मुझे मेरी पार्टी की ओर से प्लीज। नहीं, मैं दो फैक्ट मुझे काउंटर देने दीजिए, उसके बाद आप लीजिए।
शाहजाद जी, हर्षवर्धन जी
आप फिर कहेंगे कि जवाब दे ही नहीं कि भाजपा सरकार ने, बताइए मुझे उन्होंने दो केसेस का रेफरेंस दिया, मुझे दे देने दीजिए जवाब।
ठीक है, एक सेकंड अभी देंगे, भाजपा सरकार से भी जवाब लेंगे। शाहजाद जी एक सेकंड, इतने देर में जवाब आ जाता उनका, प्लीज। हर्षवर्धन जी
देखिए, मुझे ये कहने में जरा सा भी हिचक नहीं कि न तो नरेंद्र मोदी देश है न Rahul Gandhi देश है, लेकिन देश की जनता देश है और वही चुनकर अपना जनप्रतिनिधि, अपना नेता चुनती है।
जी।
तो क्या उस जनमत का अपमान यहां नहीं हो रहा है? और Rahul Gandhi जो कह रहे हैं, मैं फिर से कह रहा हूं, वो अंग्रेजी में वहां बोलकर आए हैं। कोई अपने घर से बाहर निकले और अपने घर वालों को गाली देता हुआ कहे कि अरे ये सब बेकार हैं, घर में किसी तरह कोई स्थिति नहीं रह गई है, तो
क्या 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 Rahul Gandhi जनता के द्वारा चुने हुए नहीं है? क्या उनके पास 20% वोट नहीं है? क्या जो बाकी
ठीक है,
आप
नेता देश में है,
डॉक्टर नवल किशोर जी एक
इसको कैसे कहें? क्या वो मोहल्ले
जो जनता जितना
एक करके,
वालों को बुला नहीं रहा है, मुझे
दल है उनको क्या वोट
डॉक्टर नवल
रोज पीटा जा
नहीं मिली है?
किशोर जी एक एक करके, डॉक्टर
रहा है, क्या ये नहीं कहा
नहीं नहीं, उनसे
साहब एक एक करके
जा रहा?
पूछिए तो।
उनको बोल
मुझे लगता है बहुत
क्या
लेने दीजिए ना।
साफ साफ Rahul Gandhi कह
हर्षवर्धन जी, कभी तो शर्म
ठीक है,
रहे हैं,
कीजिए,
उनको बोल लेने दीजिए।
और Rahul Gandhi की
कभी तो शर्म कीजिए।
डॉक्टर नवल किशोर जी,
और जॉर्ज सोरोस
अरे
डॉक्टर
की भाषा में
हर एमपी जो है
नवल किशोर उनको
रंच मात्र भी फर्क
जनता
बोले, हर्षवर्धन जी का जवाब
नहीं,
को रिप्रेजेंट करती है।
आने दीजिए प्लीज।
जरा सा भी फर्क नहीं है।
पीसीआर रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, हर्षवर्धन जी का जवाब आना।
ये इसको समझिए, उनको, उनको लगता है, उनको लगता है वो बिल्कुल जॉर्ज सोरोस की तरह बोल रहे हैं Rahul Gandhi.
हर्षवर्धन जी बोलिए आप।
आप भाषा देखिए, दोनों की भाषा लगभग वैसी है कि देश डेमोक्रेटिक है लेकिन प्रधानमंत्री डेमोक्रेटिक नहीं।
और कहां माइक बंद हुआ? उसी सदन में उन्होंने बिना तथ्यों के भाषण दिया ना, क्यों नहीं तथ्य दे रहे? और अगर सिर्फ एक कंपनी को सारे अधिकार मिल जा रहे हैं तो क्या देश में दूसरी जो कंपनियां वो बंद हो गई?
जी ठीक है जी शहजाद, आप ये कह रहे हैं कि Rahul Gandhi स्क्रिप्टेड भाषण पढ़ते हैं, उनकी स्क्रिप्ट कहीं और तैयार होती है।
और अभी तक वो अंबानी अडानी कहते थे, अब सिर्फ अडानी अडानी कह रहे हैं। मुझे तो लगता है इस देश के जो उद्योगपति हैं, जो आज दुनिया की कंपनियों के मुकाबले खड़े हैं, उनको लग रहा होगा कि हमारा नेता कैसे कर रहा है विपक्ष का नेता।
ये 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 एक बड़ा एलिगेशन आप लगा रहे हैं, मैं इसका जवाब महिमा जी से लूंगा, लेकिन शहजाद आप कुछ कहना चाह रहे हैं। शहजाद, शहजाद आपके ऊपर जो तमाम आरोप लगे, जी हाँ ठीक है, बोलिए आप।
देखिए, मैं जानता हूं, मुझे जवाब देने दीजिए।
हाँ
देखिए, उन्होंने एक जिक्र किया हिमंता बिस्वा शर्मा का, जो मुख्यमंत्री बन चुके हैं, उन पे केस बंद हो गया, ये कहा था उन्होंने। ये जब ज्वाइन किए 2015 में, ये देखे, ये रिपोर्ट है, उनको भी सीबीआई ने ग्रिल किया।
हम्म
अब दूसरा उन्होंने महाराष्ट्र का जिक्र किया था, ये देखिए, उनकी एमवीए की सरकार ने प्रताप सरनाईक के खिलाफ केस बंद करवाने का आदेश दिया था, हमारी ईडी ने उसको जाकर कहा हाईकोर्ट में कि नहीं ये चलेगा केस। अब मैंने दो स्पेसिफिक आंसर बताया, अब मैं आपको एसपी का केस बताता हूं।
अरे 24 घंटा के लिए पिछले बार सरकार बनी थी, पूरा केस
एसपी के नहीं, प्लीज विवेक जी प्लीज, मैं
आप आप
बंद।
जवाब दे ही दे रहा हूं सरकार की ओर से।
बोलिए ना, आप आप बोल आप बोलिए, कंटिन्यू कीजिए आप।
नहीं, मैं ये कतई टॉलरेट नहीं करूंगा कि मेरी बात मैं सबकी सुनूं और आप बीच में कोई बोले।
नहीं नहीं, आप कंटिन्यू, आप कंटिन्यू, आप कंटिन्यू कीजिए ना।
अब मैं अब
अरे आप झूठ बोलते रहिए
डॉक्टर साहब एक एक करके, डॉक्टर साहब एक एक करके बोलिए,
नहीं नहीं, आप उनको उस, मेरा मौका
शहजाद भाई, झूठ
डॉक्टर साहब एक एक करके,
सुरक्षित कीजिए।
बोलते रहो।
मैं फैक्चुअल जनता के लिए फैक्चुअल आंसर दे रहा हूं, रेटोरिक पे आंसर मैं नहीं देता।
हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, डॉक्टर साहब एक एक करके, ठीक है, डॉक्टर साहब एक एक करके, हाँ बोलिए,
अब मैं आपको एक और किस्सा बताता हूं। माननीय मुलायम सिंह यादव जी पे डीए केस यूपीए की सरकार में शुरू हुआ। यूपीए ने केश पैरेट की तरह उसका इस्तेमाल किया, ये तो खुद समाजवादी पार्टी के लोग कहते थे। अगर हमारी विद्वेष की भावना होती 2019 में वो केस पे क्लोजर रिपोर्ट गया है, हम क्यों क्लोजर, क्लोजर रिपोर्ट जाने देते? और आज तक साढ़े आठ नौ साल में क्या किसी ने कहा है केश पैरेट है? ये सारे लोग केस लेकर गए, सत्येंद्र जैन कोर्ट की वजह से जेल में, मनीष सिसोदिया जेल में। और जब सत्येंद्र जैन मनीष सिसोदिया पर हो तो महिमा जी बोलते हैं बहुत अच्छी कार्रवाई हुई, पर जब सोनिया गांधी पर कार्रवाई कोर्ट के आदेश पर और कोर्ट राहत ना दे तो वो कैसे खराब हो जाती है? इसका जवाब दीजिए कि जब मेरा भ्रष्टाचार पकड़ा जाए तो वो तो बैड भ्रष्टाचार, और किसी और का पकड़ा जाए तो वो गुड भ्रष्टाचार। ये परिकल्पना जो है हमारे संविधान में कॉन्स्टिट्यूशनल कमिटमेंट कंडीशनल नहीं हो सकती, ये उनको समझना होगा।
ठीक है। यहां पर देखिए शहजाद, आरोप यह भी लगाए जा रहे हैं कि आपके पास जो नेता आते हैं वो ठीक हो जाते हैं।
विवेक जी 10 सेकेंड,
मैंने आपको दो उदाहरण दिए, आपको
जी
विवेक जी 10 सेकेंड,
और भी उदाहरण देता हूं। चलिए मुकुल रॉय का भी उदाहरण देता हूं, और कितने उदाहरण चाहिए?
ठीक है, नवल किशोर जी ठीक है, ठीक है, एक छोटा रिएक्शन महिमा जी से,
मैं आपको पांच उदाहरण देता हूं।
विवेक जी 10 सेकेंड, 10 सेकेंड,
ठीक है, एक छोटा रिएक्शन महिमा जी से। महिमा जी, जो बात जो बात हर्षवर्धन जी कह रहे थे, नहीं मैं नवल किशोर जी आ रहा हूं, जो बात हर्षवर्धन जी कह रहे थे कि सोरोस वाली स्क्रिप्ट पढ़ते हैं Rahul Gandhi.
10 सेकेंड विवेक जी, अरे 10 सेकेंड।
देखिए, जो बात हर्षवर्धन जी कह रहे थे, बहुत सम्मान के साथ उनको ये कहना चाहूंगी, और वो बहुत वरिष्ठ हैं, बात जानते हैं, मेरे बताने से नहीं जानेंगे कि इस देश के अंदर लोकतंत्र है, बाहुल्यवाद नहीं है। इस देश के अंदर जो जिन लोगों ने भाजपा के लिए वोट नहीं भी दिया या किसी पार्टी के लिए वोट नहीं भी दिया, उन लोगों के लिए भी सरकार जवाबदार है।
जी
और उसी बात को आज याद दिलाते हुए पवन खेड़ा जी ने अरुण जेटली जी का बयान याद दिलाया और ये बताया कि अरुण जेटली जी किस प्रकार से ये कहते थे ठोक बजा के कि बोलेंगे मोदी जी बाहर जाकर, क्यों ना बोले भारत के बारे में, क्यों ना
ठीक है,
इंटरवेंशन की मांग।
बोले आज सरकार जो कर रही है उसके बारे में। और उस
नहीं bjp ये बार बार पूछ रही है कि जो आपने अमेरिका और यूरोप, जो Rahul Gandhi ने, आपने नहीं, Rahul Gandhi ने कहा कि जो सो कॉल्ड डिफेंडर्स हैं वो वो इस मामले में खामोश क्यों बैठे हुए हैं, इस तरह की भाषा का उन्होंने इस्तेमाल किया था, वो इसका जवाब चाहते हैं और कहते हैं इस मामले में वो कैंपेन भी चलाएंगे और bjp इस मामले को छोड़ने वाली नहीं है।
नहीं, बहुत बहुत बहुत
और मुझे नहीं लगता कि आपके congress के बीच और bjp के बीच इस मामले में सियासी घमासान फिलहाल थमने वाला।
एक बहुत।
और कल सदन में Rahul Gandhi क्या कहते हैं इस पर भी IndiaTV की नजर लगातार बनी हुई है। हम लगातार इस खबर पर भी नजर बनाकर रखेंगे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी तमाम बातें यहां पर रखने के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।